हेलो, सो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं एक Domestic atta chakki जिसमें ना आप कई तरीके के आटे हैं उसको घर पर ही पीस सकते हैं और इसको किस तरीके से ऑपरेट करना है और किस किस तरीके के आटे हैं वो आप इसमें पीस सकते हैं, वो यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है। और है ना ये कई सारी लैंग्वेज में दिया हुआ है ताकि आपको है ना पढ़ने में भी कोई यहाँ पे कठिनाई नहीं होने वाली है। और इसको यूज़ करते करते टाइम ना आपको क्या क्या सावधानी है वो बरतनी है वो भी सब दे रखा है। चक्की के जस्ट ऊपर बगल में साइड से दे रखा है, यूज़ ना होने पे तार को आप इसमें रख दें। आपका ना इससे क्या होगा कि आपकी जो जगह है वो भी बचेगी और ये एकदम सेफ़ हो जाएगा। कहीं भी आप इसको ना उठा के रख सकते हैं, ना तो आपका तार बाहर निकलेगा। और एक बहुत ही ज़्यादा प्यारी सी डिज़ाइन है इसकी और यूनिक सा इसको बनाया गया है, बहुत ही छोटी सी। और साथ में ना इसमें व्हील भी लगे हैं फोर, ताकि आप पोर्ट्रेट करके इसको कहीं से भी कहीं भी उठा के रख सकते हैं। और जो इसकी डोर है वो भी बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, पूरी तरीके से बंद हो जाती है। और ये इसके साथ अंदर है ना कुछ इस तरीके का एक ड्रम है वो दिया है, एक दिया है इस तरीके का फैब्रिक, जैसे कि हम देखते हैं बड़ी Atta chakki होती है उसमें दिया होता है, ठीक उसी तरीके का है ये। और ये मैं यहाँ आपको है ना खोल के दिखा देती हूँ कि अंदर से कैसा है। जो जाली है ना वो अंदर ही फिट की जाती है, जिस भी तरीके का आपको आटा चाहिए, जैसे बहुत ज़्यादा बारीक चाहिए, थोड़ा मोटा चाहिए, बाजरे का आटा चाहिए, चने का आटा पीसना है, मक्के का पीसना है, तो उसके लिए अलग-अलग जालियाँ होती हैं नंबर के हिसाब से, जो कि उस पर मेंशन किया हुआ है। तो बस आप यहाँ से जाली बदल सकते हैं और जो भी आटा आपको चाहिए वो आप यहाँ पे मोड है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। एक है बाजरी वाला और एक है गेहूँ वाला। तो बाजरी वाले मोड पे ही बाकी जो आटे हैं वो पीसे जाते हैं, केवल गेहूँ का आटा है वो गेहूँ वाले मोड पे पीसा जाता है। बाकी आप बाजरे का पीसेंगे, मक्के का पीसेंगे, चने का पीसेंगे, सारे के सारे ना आप बाजरी वाले मोड पे है ना उस पे ही पीसेंगे। तो अभी फ़िलहाल हमने इसको बंद कर दिया और यहाँ से आप इसको लॉक कर सकते हैं। ये Fully automatic जो Atta chakki है वो है हमारे पास है ना। अभी फ़िलहाल थोड़े से चावल हैं तो हम इनको पीस रहे हैं, तो हम ना बाजरी मोड पर पीस रहे हैं इनको। तो यहाँ पहले हमने थोड़ा-थोड़ा करके चावल है उनको डालना स्टार्ट किया, फिर हमने देखा मशीन की स्पीड थोड़ी तेज़ थी, मतलब वो अपने आप ही तेज़ है। तो आप इसमें एक बार में डेढ़ से दो किलो आराम से जो भी आपके पास चीज़ है, मतलब जो भी आटा है, जिस भी चीज़ का पीसना है आपको, वो आप डेढ़ किलो आराम से इसमें एक बार में डाल सकते हैं। और पीसने में बहुत ज़्यादा कम, कम समय लेती है, ज़्यादा नहीं, बहुत कम। पाँच से दस मिनट में आप आराम से यहाँ तीन से चार किलो आटा है वो आराम से पीस लेंगे। ऐसा ना हमारा एक्सपीरियंस है। बाकी अलग-अलग ब्रांड में ये आती हैं, तो हमने जितना भी चावल था वो इसमें डाल दिया है। ये देखिए हमारा जो कपड़ा है अंदर की तरफ वो शायद ठीक से नहीं लगा है, इसलिए यहाँ से है ना आटा थोड़ा बाहर निकल रहा है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि ये लगाया कैसे जाता है।
चलिए मैं ना इसकी आपको जालियाँ वो शो कर देती हूँ कि किस किस तरीके की हैं। ये देखिए टोटल है ना इसके साथ सिक्स जाली है वो आएंगी। एक लगी हुई है चक्की के अंदर और पांच है टोटल ये जालियाँ जिन पे नंबर लिखे हुए हैं अलग-अलग कि आप क्या-क्या किस किस हिसाब से आप पी सकते हैं। कभी-कभी हमें बहुत ज़्यादा महीन, जो आटा है वो चाहिए होता है, कभी हमें थोड़ा मोटा है वो आटा चाहिए होता है, तो उस हिसाब से ना यहाँ पे सारी जालियाँ दी हुई हैं। तो ये आप इनको संभाल के रखिए ताकि आपको जो भी आटा पीसना उसके हिसाब से इसको लगा सकें और आपका आटा है बहुत ही फ़ाइन क्वालिटी में आपको मिले और कोई बिना किसी मिलावट के, तो काफ़ी ज़्यादा ये सही है। और प्राइस की बात मैं हम बाद में करेंगे, पहले मैं आपको दिखा देती हूँ। इसको क्लीन करने के लिए ना एक ब्रश है वो आया है इस तरीके का। और हाँ, आप जब भी इसको क्लीन कर रहे हैं आप गीले कपड़े से या फिर गीले किसी भी चीज़ से आपको इसको क्लीन नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो Atta chakki है बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चले तो आप इसको है ना सूखे कपड़े से ही क्लीन करें और साथ में ब्रश दिया है उसके साथ ही इसको साफ़ करें। आटा आप देखिए जो गेहूं, गेहूं नहीं सॉरी चावल है वो धीरे धीरे सारा ना अंदर जा रहा है इस तरीके से। लास्ट है ना इतना ही बचा है और केवल तीन से चार मिनट ही हुए हैं इन वाले चावल को। हमारे पास इतना चावल नहीं था, केवल हम ट्रायल कर रहे थे कि देखते हैं किस तरीके का आटा है वो हमें मिलता है। बाकी दो किलो का स्पेस है ये वाली जो ऊपर जाली है, जाली नहीं ड्रम कह सकते हैं, और ऑलमोस्ट ये पिस के तैयार है। और ये आटा जब इसमें पूरी तरीके से पिस जाता है, अगर आप स्विच से ऑफ नहीं करेंगे ना तब भी ये अपने आप है ना ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। तो इसलिए इस वाली मशीन को हम Domestic atta chakki plus fully automatic domestic atta chakki भी कह सकते हैं, क्योंकि अपने आप ये बंद हो जाता है और बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा सेफ़ है। कहीं से कोई तार बाहर नहीं निकला हुआ, पूरी बॉडी है वो इसकी लकड़ी की है और यूज़ ना होने पे आप इस तरीके से इसको बंद करके कहीं भी रख सकते हैं। इसके ऊपर एक कपड़ा डाल दें, वैसे ऑलरेडी इतना ज़्यादा अच्छा है, कोई इसके ऊपर फ्लावर पॉट वगैरह रख दें तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि ये ना आपकी Atta chakki है। इतनी ज़्यादा अच्छी लगती है और पोर्टेबल है, आप कहीं से भी कहीं उठा के इसको पीस सकते हैं। ये देखिए ऑलमोस्ट हमारा आटा है ना वो पीस के तैयार हो गया है। और यहाँ मैं इस तरीके से आपको बता देती हूँ, इस तरीके से इसको क्लीन करना है। क्लीन करना बहुत आसान है इसको। ये देखिए ये जो जाली होती है जो आप प्लास्टिक देख रहे हैं जिसके ऊपर से मैं अभी क्लीन कर रही हूँ, पहले इसमें अटैच करनी होती है, हमें अच्छी तरीके से पता नहीं था। फिर हमने जब पढ़ा तो ये जो कपड़ा है उसमें इसको अटैच करना है इसको, ताकि आपका आटा है ना वो इधर उधर नहीं फैलेगा। हमने ऐसे ही डाल दिया तो इसलिए आटा है काफ़ी ज़्यादा निकल गया, बट कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम से हम उसी तरीके से करेंगे। प्लास्टिक वाले फ्रेम में इस कपड़े को अटैच करना है, आटा फिर हमारा फैलेगा नहीं। और हमारा आटा चार से पाँच मिनट में एकदम पिस के तैयार हो गया है।
अभी मैं इसकी क्वालिटी है ना आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके की है। ये देखिए कितना ज़्यादा स्मूथ एंड प्यारा आटा बहुत अच्छा पिस के तैयार हुआ है। और प्राइस की बात करूँ तो ये हमें तेरह हज़ार का मिला। आप ना इसको ऑनलाइन भी ले सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है, बारिश के मौसम है, सर्दियों के टाइम में आपकी बहुत ज़्यादा जो बचत है वो हो जाएगी और बिना किसी मिलावट का आपको आटा वो मिलके तैयार होगा। तो मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी और आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। और अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसी तरीके की चीज़ों के रिव्यू हैं वो हम आपको देते रहेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर दें। बाकी जो भी डिटेल आपको जाननी है इसकी वीडियो के बारे में तो वो हमें ना कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं इस मशीन के बारे में, जो भी आपकी क्वेरीज़ हैं वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Tata, bye bye and take care.